गाइस हम लोग समझेंगे sikh takht के बारे में। sikh takht, आपने कई बार न्यूज में akal takht का नाम सुना होगा, akal takht, राइट। तो सिखों से रिलेटेड ये हम लोग को देखने को मिलता है, यानी कि सिख समुदाय के लिए कोई भी अगर आदेश जारी करना होता है, कोई भी ऑर्डर जारी करना होता है, तो वो akal takht जारी करता है, राइट, क्योंकि इसको सबसे ज्यादा मान्यता जो है वो प्राप्त है। akal takht जो है, जितने भी तख्त हैं उनमें से सबसे इसे सर्वोच्च माना जाता है। तो आपने कई बार इसका नाम कहीं ना कहीं सुना होगा। तो इसी के बारे में मैं आपको पूरी तरह से डिटेल में बताऊंगा, बहुत ध्यान से सुनिएगा। अभी हुआ क्या है कि दिल्ली असेंबली ने, दिल्ली विधानसभा ने दिल्ली सिख गुरुद्वारा अधिनियम 1971, दिल्ली सिख गुरुद्वारा एक्ट 1971, इसमें संशोधन करने हेतु एक विधेयक पारित किया है। दिल्ली असेंबली ने पास किया है एक अमेंडमेंट बिल जो कि 1971 के दिल्ली सिख गुरुद्वारा एक्ट को अमेंड कर रहा है, जिसमें तख्त दमदमा साहिब, तख्त दमदमा साहिब को सिखों के पांचवें तख्त के रूप में मान्यता प्रदान की गई है। तो याद रखना, सिखों के पांचवें तख्त के रूप में तख्त दमदमा साहिब को मान्यता प्रोवाइड कराई है, याद रखिएगा। और तख्त मतलब की होता है सिंहासन, यानी कि थ्रोन। सिखों के लिए लौकिक सत्ता की पीठ यानी कि गद्दी होती है, ये सीट होती है टेम्पोरल अथॉरिटी फॉर सिख्स की है, मतलब तख्त यानी कि गद्दी। और वर्तमान में पांच sikh takht हैं, जिनमें से तीन पंजाब में, एक महाराष्ट्र में और एक बिहार में है। तो ये वाला पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। और सिख समुदाय में जो भी मुद्दे हम लोग को देखने को मिलते हैं या सिख समुदाय से संबंधित जितने भी मुद्दे होते हैं उस पर sikh takht जो होते हैं वो समय समय पर हुक्मनामा, हुक्मनामा जारी करते हैं। इनमें से akal takht जो है इसे सर्वोच्च माना गया है, सुप्रीम माना गया है सभी तख्तों में से, और इसलिए पूरे सिख समुदाय से संबंधित कोई भी आदेश जारी किया जाता है तो वो akal takht की तरफ से किया जाता है। तो ये पॉइंट है गाइस, याद रखिएगा। पांचवें जो सिख के तख्त है, तख्त दमदमा साहिब, इसको रिकॉग्नाइजेशन प्रोवाइड कराने के लिए 1971 के दिल्ली सिख गुरुद्वारा एक्ट को जो है वो अमेंड किया गया है, राइट। तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा।